हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दे रखे है, एक आयत की परिमिति कितनी होगी, यानी कि परिमाप कितना होगा जिसकी एक भुजा 10 सेंटीमीटर और विकर्ण क्या दे रखा है, 26 दे रखे है। दोस्तों हम क्या करते हैं, एक आयत बना लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ये आयत है, इसकी एक भुजा 10 दे रखी है और इसका एक विकर्ण है वो कितना दे रखा है, 26। अब आप नोटिस करोगे ये क्या बन गई, राइट एंगल ट्रायंगल बन गई ये वाली, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखे है हमें, आधार दे रखा है, कर्ण दे रखा है और ये लंब हो गया, क्योंकि कर्ण के सामने वाली भुजा क्या होती है, लंब होती है। तो हमें लंब निकालना यानी कि लंबाई निकालनी है इसकी कितनी है, तब हमारे पास जाकर क्या निकल आएगा, परिमाप निकल के आ जाएगा दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, लंब निकालने का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, लंब का स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर माइनस में आधार का स्क्वायर। अब लंब हमें निकालना है, कर्ण कितना दे रखे है इसने, 26, ठीक है दोस्तों। तो 26 दे रखे है तो 26 का स्क्वायर कितना होता है, 26 का स्क्वायर होता है 686, माइनस में 10 का स्क्वायर आधार है कितना हो जाएगा 100। तो हमारे पास ये कितना निकल के आया, 586, 586। यहाँ पर लंब का स्क्वायर है दोस्तों, तो लंब इधर रखेंगे, स्क्वायर इस साइड में लेके आएंगे तो हमारे पास यहाँ पर रूट आ जाएगा। तो ये कित-, किसका रूट होता है दोस्तों, ये होता है 24 का। तो हमारे पास क्या आ गया, लंब 24 आया, लंब माने ये लंबाई इसकी, तो हमारे पास ये आ गई 24। अब हमें क्या निकालना है, इसका परिमाप निकालना है। परिमाप का क्या फार्मूला होता है आयत का, परिमाप टू इंटू एल प्लस में बी। तो इसका मान हम यहाँ पर रखेंगे, एल प्लस में बी कितना हो गया, 24 और 10 34, 34 गुणा में 2, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, 34 दूनी 68। तो 68 सेंटीमीटर क्या आ जाएगा दोस्तों, हमारा परिमाप आ जाएगा। यही क्या है answer, option number D is right. इसी तरह की shorttrick वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।